Hello friends, welcome to my channel tradewithpride. आज तो फिर भी मार्केट में इतना मूवमेंट नहीं हुआ, फिर भी फर्स्ट हाफ में थोड़ा मूव हुआ, सेकंड हाफ पूरा डाइसी रहा। तो और एक्चुअली मार्केट मेरे मुझे लगता है कि कल आरबीआई का पॉलिसी है, तो इसके लिए मार्केट शायद वेट कर रहा है और कल शायद कुछ बड़ा मूव दे। और specially in BankNifty, BankNifty में कुछ बड़ा मूव मिल सकता है कल के दिन, क्योंकि कल आरबीआई का monetary policy आएगा, कल का आउटकम आएगा, छः तारीख से आठ तारीख तक का था, तो कल उसका आउटकम आने वाला है। तो कल हो सकता है मार्केट में कुछ वॉलेटिलिटी ज़्यादा हो। ऐसे भी आज भी वॉलेटिलिटी रहा एक हद तक, तो अच्छा खासा वॉलेटिलिटी था मार्केट में, स्पाइक दे रहा था, हर एक कैंडल में स्पाइक स्पाइक दे रहा था, हर एक कैंडल, एक कैंडल ग्रीन एक कैंडल रेड, ऐसा टाइप का बना रहा था। तो जो भी हो कल देखते हैं। और बीच बीच में एक दो शार्प फॉल भी आ रहा था, तो कल देखते हैं क्या करते हैं। और मैंने आपको कल बताया था कि मेरा गट फीलिंग, चार्ट रीडिंग जो भी मेरा गट फीलिंग कह रहा है कि कल ओपन जहाँ पर भी हो एक स्लाइड करेगा मार्केट, देन मार्केट हो सकता है थोड़ा ऊपर जाए। देन आज सेम ही हुआ, मार्केट जहाँ ओपन हुआ वहाँ से स्लाइड किया, देन तीन दो तीन सौ पॉइंट स्लाइड किया, देन वहाँ से बाद में थोड़ा सा सेकंड हाफ में खुद को रोकने की कोशिश किया BankNifty में। मैं BankNifty ट्रेड करता हूँ तो BankNifty ज़्यादा मुझे उसको पता है उसका चार्ट बिहेवियर कैसा होता है। तो अभी कल देखते हैं कि कल कैसा हो सकता है। तो चले चलते चार्ट पे, चार्ट पर डायरेक्ट बात करते हैं। आज भी मार्केट में कुछ खास मूव नहीं रहा, बस इस कैंडल को छोड़ दो आप तो कुछ खास मूव नहीं रहा। बाकी मार्केट स्लो एंड स्टडी पहले नीचे गिरा, देन खाली यहाँ पर एक अच्छा सा मूव किया, देन फिर स्लो एंड स्टडी यहाँ पर खुद को होल्ड किया, देन थोड़ा ऊपर जाके क्लोज दिया। तो मुझे एक्सपेक्टेशन था कि मार्केट थोड़ा सा आज ऐसा करेगा, लेकिन मार्केट में देखो आप हर एक कैंडल में देखो, हर एक कैंडल को आप देखोगे तो हर एक कैंडल में आपको ना एक स्पाइक्स मिलेंगे, हर एक कैंडल में स्पाइक्स मिलेंगे, यहाँ पर ऊपर नीचे हर जगह स्पाइक्स है। कोई भी एक सिर्फ हेल्दी कैंडल बना है और कुछ नहीं, ठीक है, बाकी हर जगह स्पाइक्स मिल रहा है। तो अभी वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है, विक्स भी अप है। तो अभी कल क्या कर सकते हैं, कल आरबीआई का पॉलिसी भी है, तो कल थोड़ा सा कॉशियसली ट्रेड करना। और कल के लिए कुछ है जो आप कर सकते हो, जैसे ट्रेड कर सकते हो कल। कल क्या कर सकते हो, कल अगर मान लो मार्केट फ्लैट ओपन हुआ, इस रेंज पे ओपन हुआ मार्केट, इस रेंज पे ओपन होने के बाद मार्केट आरबीआई की पॉलिसी तक अगर यहाँ पर होल्ड करे, देन उसके बाद एक ब्रेक करे इसको ना, इस लेवल को ब्रेक करे, देन forty five thousand nine hundred इस लेवल को ब्रेक करे, तो ये सब लेवल ना और मार्केट रुकेगा नहीं, ये सब लेवल पे मार्केट रुकेगा नहीं, मार्केट एटलीस्ट इस लेवल को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन आरबीआई के पॉलिसी तक मार्केट यहाँ पर होल्ड करना चाहिए, ठीक है। और एक सिनेरियो और बन सकता है कि मान लो आरबीआई का पॉलिसी जब स्टार्ट हुआ तब मार्केट में एक जर्क आना चाहिए, एक जर्क आए, इसको भी तोड़े, ऐसा टाइप का जर्क है कि इसको भी तोड़ दे, यहाँ पर ओपन होके इसको भी तोड़ दे, या फिर यहाँ पर आसपास तक आए एटलीस्ट, इसको थोड़ा तोड़ के देन अगर जाना शुरू करे तब आपका जो स्विंग बनेगा इस स्विंग के ऊपर आप बाय कर सकते हो, तब आपका ये सब लेवल क्रॉस हो जाएगा और कल हो सकता है एक बड़ा मूव भी आए, ठीक है। क्योंकि मार्केट तीन दिन से कुछ नहीं कर रहा है खास, आप देखोगे तीन दिन से मार्केट कुछ खास नहीं कर रहा है, एक दिन दो दिन तीन दिन इसी रेंज पर रहा मार्केट, तीन दिन से एक इसी रेंज पर रहा और कुछ खास मूव ही नहीं कर रहा मार्केट।
तीन दिन से इस रेंज में रहा। तो कल अगर मार्केट मूव करता है तो अच्छा खासा मुझे तो लगता है 400 से 500 पॉइंट डायरेक्शनल मूव होगा। और ऐसा हो सकता है जो आपको बोला कि कल भी ऐसा हो सकता है, मार्केट डरा है सबको, पहले ओपन होने के बाद जहाँ पर पॉलिसी आते वक्त थोड़ा सा मार्केट जल्द दे, देन उसको ब्रेक करे, तब होगा फ्रेश बाइंग होगा, तब वहाँ पर भी सारे शॉर्ट जो होंगे शॉर्ट सेलर्स वो भी ट्रैप हो जाएंगे, देन मार्केट एक बड़ा मूव आ सकता है, शॉर्ट कवरिंग फिर स्टार्ट हो जाएगा। ये तीन दिन से, तीन दिन से मार्केट को सभी यही सोच रहे कि मार्केट गिरेगा गिरेगा गिरेगा, तो हो सकता है इसको दिखा के पहले कि हाँ गिर रहा है दिखा के फिर ऊपर चल चल जाए। ये BankNifty का रीडिंग है। और BankNifty अगर कल गैप डाउन दे दिया, जो भी अगर इनकेस आपका बहुत बड़ा गैप डाउन दे देता है, तब जाके कुछ अलग सीन हो सकता है। गैप डाउन अभी आपको बहुत बड़ा देना पड़ेगा, एटलीस्ट 300-400 पॉइंट का गैप डाउन देने से ही मार्केट में नेगेटिव सेंटिमेंट रहेगा। तो बाय देन मुझे नहीं लगता इतना नेगेटिव कुछ अभी फ़िलहाल के लिए है। हाँ, और क्योंकि तीन दिन तक यहाँ होल्ड किया, तीन दिन तक होल्ड नहीं करना चाहिए था। अगर आरबीआई के पॉलिसी के लिए होल्ड कर रहा है फिर भी आपको थोड़ा नीचे आके एक दिन एटलीस्ट यहाँ आज स्लाइड करके आज रुकना चाहिए था, तब जाके ये होता है कि हाँ चलो कल हो सकता है गिरावट आए। तो अभी मेरा जो पर्सनल चार्ट रीडिंग कहता है कि कल शायद नहीं आएगा गिरावट, कल शायद थोड़ा सा अप मूव ही होगा। और अगर गैप अप दे दिया, बहुत ज़्यादा बड़ा गैप अप दे दिया, तो हो सकता है मार्केट डिप करके देन क्लोजिंग उस गैप अप के आसपास दे। मान लो बहुत बड़ा गैप अप दे देता है, forty six thousand two hundred three hundred gap up दे देता है, देन मार्केट शायद आज आ जाए इसको गैप फिल करने, उसके बाद शायद यहाँ पर आसपास जाके मार्केट क्लोज करें, ऐसा हो सकता है। ठीक है, तो कल वॉलेटिलिटी रहेगा। पहला जो मुझे लगता है कि एक मार्केट नीचे की तरफ डिप करके फिर ऊपर जाना चाहिए BankNifty, और क्योंकि पॉलिसी में मुझे नहीं लगता कुछ खास ऐसा कुछ होगा जिसके लिए मार्केट में बहुत ज़्यादा गिरावट आने वाला है। और अगर आने वाला भी होता तो शायद वो थोड़ा बहुत फैक्टर इन हो चुका है, क्योंकि BankNifty और सॉरी Nifty बहुत ज़्यादा भाग चुका है, लेकिन BankNifty अभी तक भागा नहीं है। मतलब BankNifty उसी का उसी को ऑलरेडी फैक्टर इन कर चुका होगा। तो कल अगर थोड़ा बहुत नेगेटिव भी आता तब भी मार्केट उसको पॉजिटिवली लेगा, और अगर पॉजिटिव आता तब तो अच्छा खासा है। तो कल BankNifty अगर पहले फ्लैट ओपन हो तो आपको सीधा रखना है कि अगर कौन सा साइड ब्रेक करा है, थोड़ा टाइम आप इसको टाइम स्पेंड करने देना कौन सा साइड ब्रेक करा है, क्योंकि पॉलिसी से पहले ऑप्शन बाय करने से आपका रिस्क बहुत हाई रहेगा, मतलब आपका प्रीमियम बहुत हाई रहेंगे। तो आप थोड़ा सा वेट करो, जब ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएगा जब आपका आ, क्या पॉलिसी, तो उसके बाद कौन सा साइड ब्रेक कर रहा है आप उस साइड में ट्रेड कर सकते हो। थोड़ा सा रेंज रहने दो, अगर मान बहुत ज़्यादा चला जाता जाने दो, क्योंकि कल बहुत वॉलेटिलिटी होने वाला है। तो अगर आप लोग एकदम बिगिनर हो देन आप उसको अवॉइड कर सकते हो, और अगर आप थोड़ा सा आपका एक्सपीरियंस है देन आप कल उसको ट्रेड कर सकते हैं अकॉर्डिंगली। और बहुत बड़ा गैप अप में भी मुझे तो लगता है कि थोड़ा स्लाइड करके देन उसी रेंज पे क्लोज होने के चांसेस है। बहुत बड़ा गैप डाउन देने से मार्केट में नेगेटिव हो सकता है, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का एक सौ डेढ़ सौ point gap up gap down देने से कुछ दिक्कत नहीं है।
और अभी Nifty देखते हैं। Nifty आज थोड़ा सा, Nifty भी थोड़ा सा पॉज लिया आज, और Nifty ऑलमोस्ट 22,000 क्रॉस किया, देन ओपनिंग में, देन फिर से रिटर्न आया। तो अभी जो दिख रहा है मुझे कि Nifty का इमीडिएट रेजिस्टेंस हो जाता है आपका 22,000 राउंड फिगर पकड़ लो, 22,000 राउंड फिगर इमीडिएट रेजिस्टेंस है। और सपोर्ट जो एकदम इमीडिएट सपोर्ट है वो ये वाला लेवल है, 860 का लेवल। तो ये एक रेंज है, इस रेंज को जिस तरह ब्रेक करेगा, अभी अगर Nifty 22,000 क्रॉस करता है तो ये सब लेवल पर रुकेगा नहीं Nifty ना, ये सब लेवल पर रुकेगा नहीं, सीधा जाएगा, क्योंकि दो तीन बार ऑलरेडी इसको टेस्ट कर चुका है, ठीक है। तो ये रुकने वाला नहीं है अभी, ये अभी डायरेक्ट जाए, क्योंकि देखो आप यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर भी टेस्ट कर चुका है, यहाँ पर भी टेस्ट कर चुका है, ये वाला भी टेस्ट कर चुका है। तो अभी अगर जाएगा तो इसको डायरेक्ट क्रॉस करेगा अभी। तो आपका अगर 22,000 के ऊपर कंफर्टेबली स्टे करता है Nifty अभी, तो अभी बुलिश हो जाएगा। और आपका बेरिश का भी आपको देखना है, फर्स्ट आपका ये, ये वाला फर्स्ट इसको देखना है कि ये वाला क्रॉस कर रहा है क्या, 860 के नीचे अगर कंफर्टेबली ट्रेडिंग कर रहा है, देन आपका उसके बाद वाला लेवल रहेगा ये, इसके नीचे ही Nifty बेरिश होगा, इस, इस लेवल के नीचे ही Nifty बेरिश होगा, क्योंकि यहाँ से एक बहुत अच्छा मूव आया, ठीक है। तो ये वाला एक आपका रेफरेंस पॉइंट रहेगा कि इस लेवल के नीचे ही आप उसको मतलब एज ए बेरिश देख सकते हो कि हाँ मार्केट में थोड़ा करेक्शन आ सकता है 730 के नीचे। तब तक आप बुलिश साइड में ही ट्रेड करने की कोशिश करो, बुलिश साइड में आप बायस रखने की कोशिश करो, तब तक ये ब्रेक नहीं करता। हो सकता है कल अगर मान लो कल फ्लैट ओपन करके इसको क्रॉस करता है तो हम लोग का 22,100 तक में लेवल मिल सकता है। हाँ, 22,000 क्रॉस करने से 22,100 मिल सकता है। और इसको अगर क्रॉस करता है तो आपका फर्स्ट आपका आ जाएगा ऑलमोस्ट ये वाला लेवल, ये वाला लेवल आ जाएगा, ज़्यादा नहीं, आपका 50-60 पॉइंट का मूव मिलेगा। इसके बाद हो सकता है इस गैप तक मैक्सिमम आए, इस गैप तक मैक्सिमम आए। हाँ, तो आपका अगर एकदम परफेक्ट लेवल चाहिए तो आपको ये वाला लेवल, इसके नीचे ही Nifty पूरा बेरिश हो जाएगा, पूरा मतलब शॉर्ट टर्म के लिए बेरिश हो जाएगा 650 के नीचे, क्योंकि Nifty अभी अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। और हो सकता है कि अगर इस बार अभी 22,000 के ऊपर जाए तो Nifty हो सकता है कि ऑल टाइम हाई क्रॉस करके और थोड़ा सा 200-300 पॉइंट और भी मूव कर जाए, ठीक है। तो कल Nifty के लिए सिंपल रखते हैं, अगर फ्लैट ओपन हुआ, फ्लैट ओपन हुआ देन हम लोग का रेंज रहेगा ये वाला और ये वाला। और अगर गैप अप हो गया, बहुत बड़ा गैप अप हो गया, गैप अप हो गया इस रेंज में, गैप अप हो गया कहीं पर, देन हम लोग वेट करेंगे इस लेवल पे क्या बना रहा है प्राइस एक्शन। इस लेवल अगर अच्छा प्राइस एक्शन बना रहा है देन हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। देन अगर उसके बाद अगर ये भी टूट गया तो हम लोग यहाँ पर ऐड ऑन भी कर सकते हैं, क्योंकि ये टूटने के बाद ये सब लेवल और रुकेगा नहीं।
और ऐसा नीचे, लेकिन आपको पहले अगर बेयरिश साइड में आप ट्रेड लेते हो, मान लो ये टूट गया, गैप डाउन दिया या फिर फ्लैट होके ये टूट गया, तो हम लोग ना छोटे छोटे टारगेट रखना, पहले ये टारगेट रखना, फिर ये टारगेट, ऐसे छोटे छोटे टारगेट रखना। क्यों? क्योंकि नीचे के साइड, नीचे के साइड कब टारगेट बड़ा रखना, जब आपको बेयरिश दिख रहा हो, ठीक है, नीचे के साइड तब टारगेट बड़ा रखना है। अभी बुलिश दिख रहा है तो ऊपर के साइड टारगेट बड़ा रखो, हाँ, हो सकता है स्टॉप लॉस हिट हो, बट इट्स ओके। ऐसे ही ट्रेडिंग होता है कि आपको कौन सा साइड देखना है। आपको अगर ये ब्रेक कर गया तो आ, मतलब आपको कि एकदम नीचे वाला टारगेट मत रखो, तो मार्केट का ट्रेंड के ऑपोजिट ट्रेंड ट्रेड करने से छोटा छोटा टारगेट रखो। जब विद द ट्रेंड ट्रेड करोगे तब बड़ा बड़ा टारगेट रखो। तो अभी जो ट्रेंड दिख रहा है वो पॉजिटिव है, स्टिल इन पॉजिटिव। और निफ्ट, BankNifty देखो, BankNifty अभी तक वो भागा ही नहीं है, ठीक है। Nifty जहाँ अभी मतलब लाइफ हाई क्रॉस कर चुका है एक बार, एक दिन तो एक दो पॉइंट से क्रॉस भी कर चुका है। और Nifty, BankNifty देखो कहाँ पर है उसका लाइफ हाई, वो कितना नीचे है। तो अभी BankNifty के, BankNifty के पास बहुत स्पेस है कैचअप करने के लिए। तो होप कल कैचअप में थोड़ा सा BankNifty आगे रहे और Nifty कल थोड़ा सा साइडवेज हो जाए और सबका फोकस BankNifty पर रहे। तो यही आपका जो मुझे समझ में आ रहा है अभी चार्ट देखें तो ठीक है। आ, मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो और दोस्तों के साथ शेयर करो, और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन दबा के जाना, क्योंकि मैं हर रोज़ मार्केट अपडेट्स देता हूँ और इंपॉर्टेंट कुछ लर्निंग वीडियोस भी मैं वीकेंड में बनाता हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना। तब तक के लिए चलो बाय, शुक्रिया। और।